हरदोई थाने के शहबाद इलाके में राशन माफियाओं का घोटाला लगातार जारी है सुबे में काबिज योगी सरकार राशन की काला बाजारी में रोक लगाने के लिए तरह तरह के नियम बना रही है वहीं शहबाद कस्बे में राशन माफियाओं का जलवा लगातार जारी है प्रशासन की नाक के नीचे राशन माफिया बेखाफ होकर सरकारी राशन की बड़े अस्तर पर तसकरी कर रहे हैं और गरीबों के हक पर खुले आम डाका डाल रहे हैं लेकिन हरदोई के अफसर इन राशन माफियाओं के कारनामों से बिलकुल अंजान बैठे हैं या फिर सब को जानते हुए भी नासमज़ बनने का ढोंग कर रहे हैं यहां तस्विरों में आप देख सकते हैं कि पुरा का पुरा ट्रक सरकारी राशन से लदा हुआ है यह गरीबों के हक पर नहीं बलकि उनके पेट पर भी राशन माफियाओं का वो धावा है जो कि तसकरी के लिए ले जाया जा रहा है जब इसकी जानकारी SDM तथा तहसील प्रशासन को दी गई तो उन्होंने मुखिबेरों की सोचना को भी अनदेखा कर दिया सबसे बड़ा सवाल तो यही उड़ता है कि आखिर राशन माफियाओं पर कारेवाई करने से प्रशासन क्यों डर रहा है या फिर इन्हें भी किसी कमिशन का लालच है ऐसी बाते अब लोगों के बीच आम हो रही है अर्दोई से लवी खान की रिपोर्ट इंडिया आप तक नियूस के लिए